नमस्ते, खिबाई, गूरीवनिंग, सब मेरे चुपड़ाते लोगों को कुछ इंपोर्टन समय देने के लिए, मैं ज़्यादा समय किसी का नहीं लूँगा, तिर्फ आपको ये एक बात क्लेर करने के लिए, कि हमने एक बात क्लेरी लखा है सब के सामने, कि जब तक हमें राइटिंग में, हमारा कॉंसिट्यूशनल सलूशन राइटिंग में नहीं दिया जाएगा, हम कोई भी पार्टी के साथ अलाइंस नहीं करें, ये पीजेपी हो, पीएम हो, कॉंग्रेस हो, जब तक, क्योंकि मैंन हमारा अलाइंस हो गया है, हमारा अलाइंस किसी पार्टी के साथ नहीं हुआ है, और जब तक हमारा डिमान, को कॉंसिट्यूशनल सलूशन का डिमान, राइटिंग में नहीं दिया गया, तब तक हम किसी के साथ भी अलाइंस नहीं करेंगे, अकेला फाइट करेंगे, और जी इडिया में जो लोग स्पेकिलिट कर रहे हैं, मैं उनको एक बात बोलना चाहता हूँ, हम यहां तक आये हैं क्योंकि हमने अपने लोगों को रिश्वास दिलाया था कि हम कॉंप्रमाइज नहीं करेंगे, हम लास्ट में अपने लोगों को कॉंसिटूशन सलूशन दिला करी र हम चाहते हैं कि हमारा अधिकार आए किसी का अधिकार ना जाए, लेकिन जो मैंने देखा है कि मीडिया में बहुत सपेकिलेशन हो जो गल्पी 2018 में IPFT ने किया, वो गल्पी हम 2023 में नहीं करेंगे। हमारे लोगों को बहुत धोका दिया गिया है, पहले भी और हम आने वाले दिन में अपने लोगों को विश्वाद खात महीं कर सकते। हमें जवाब देना है अपने लोगों को हमें अपने लोगों को बोलना है कि हम इतने दिन तक हमने फाइट किया और आखिर में बिना राइटिंग का हम किसी के संग अलाइंस करेंगे तो ये विश्वाज खात होगा वो बागरा ये खोने नहीं तो मैं अनुरोद करता हूँ सब को कि आप ये सब बात में मत जाएगे और हाँ आने वाले एक दो दिन में मैं IPFT से आज बात कर रहा हूँ और मैं आशा करता हूँ कि IPFT भी ठान सा होकर एक पार्टी बनकर हम लोग एक संग आने वाले दिन में लगए मैं आशा करता हूँ कि कुछ अच्छा ख़बर आएगा और आई-पी-एफ्टी और ती तरह मौथा भी एक हो जाएगा लेकिन किसके बाद और भी कोई मीडिया हाउस अगर ये बात फेलाता है कि हम बीजेपी के साथ अलाइंस कर रहे हैं कॉंग्रेस के साथ या सीपियम के साथ ये गलत बात क्योंकि हमको राइटिंग में अलाइंस चाहिए अगर राइटिंग में नहीं दिया गया constitutional solution और a core demand तब तक हम किसी पार्टी से अलाइंस नहीं देए बेलाई बेलाई नो हम बाए और मुझे लगता है कि इसके बाद और कोई सवाल इधर उधर का नहीं होना चाहिए हम compromise नहीं करेंगे अपने लोगों का अवश्य के लिए अपने next generation के लिए बेलाई नो हम बाए खुलोगा